Class 9th second terminal exam 2023 का देख सकते हैं दोस्तों, 9th का साइंस का original question paper है, original question paper है दोस्तों। एक एक ऑब्जेक्टिव आपको मैं पूरा रटवा देता हूं दोस्तों। Original question paper है, 100% यही आएगा एग्जाम में, पूरा छाप के आना है दोस्तों। एक एक ऑब्जेक्टिव को ध्यान से पढ़ लेना है, समझ लेना है। देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन रहा आपका, विस्थापन की दर को क्या कहते हैं? तो इसका प्रश्न का उत्तर जो है सी हो जाएगा, वेग कहते हैं, वेग। पूरा ध्यान से रटते चलना है। दूसरा प्रश्न रहा आपका, झूले की गति होती है, झूले की गति होती है तो दोलनी गति होती है, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न रहा आपका तीसरा, एक समान गति के लिए समय दूरी ग्राफ की प्रकृति होगी, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, सरल होगी। सी इसका करेक्ट आंसर दोस्तों होगा। पूरा रटते चलना है, 100% लड़ेगा, मेरा गारंटी है दोस्तों, नहीं लड़ेगा एग्जाम में तब फिर बताइएगा दोस्तों, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न का रहा है चौथा, 36 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही कार एक सेकेंड में कितनी दूरी तय करेगी? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, 10 मीटर तय करेगी दोस्तों, ठीक। चलिए अगला प्रश्न रहा आपका 5 नंबर, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है तो हम कह सकते हैं कि वस्तु, तो वस्तु कह सकते हैं का त्वरण अचर है, का त्वरण अचर है, यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। पूरा रट लेना है दोस्तों, original question paper है। चलिए छठा प्रश्न कर रहा है, किसी समय अंतराल में विस्थापन का परिणाम उस समय अंतराल में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी, इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, से हमेशा कम होता है, दूरी से हमेशा कम होता है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। कॉपी में नोट कर लीजिएगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों अगर PDF download करना है तो गूगल पे सर्च कीजिएगा SK knowledge class, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। 7 नंबर प्रश्न करा, जब एक पत्थर को आप धागे से बांधकर अपनी उंगली के चारों ओर आर त्रिज्या वाले वृत्तीय पथ पर घुमाते हैं तो एक चक्कर पूरा करने में पत्थर का विस्थापन होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2 पाई आर, ठीक ना, 2 पाई आर यानी कि ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न रहा 8 नंबर, निम्नलिखित में कौन एक कोशिकाएं हैं, कोशिकीय हैं, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, अमीबा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए 9 नंबर, 9 नंबर का रहा है, कोशिका के किस भाग में अनुवंशिक गुण होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा क्रोमोसोम। चलिए अगला प्रश्न 10 नंबर का रहा है, डीएनए के क्रियात्मक खंड को क्या कहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा जीन। अगला प्रश्न रहा आपका 11 नंबर, किस जीव की कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली नहीं होती है, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा प्रोकेरियोट। ठीक, चलिए पूरा रटते चलना है दोस्तों, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, हम स्कूल से लाए हैं दोस्तों, ठीक है ना। चलिए 12 नंबर का रहा है कि सभी जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को डॉट डॉट कहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा कोशिका। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न रहा आपका 13 नंबर का रहा है कि डॉट डॉट की भीतरी झिल्ली वायलित होती है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा गोल्जी। दोस्तों 100% लड़ेगा, पूरा रटते जाना है आपको। 14 नंबर का रहा है कि क्रोमोसोम डॉट डॉट एवं डॉट डॉट से बने होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा डीएनए प्रोटीन, ठीक ना, इसमें डीएनए एवं प्रोटीन भरा जाएगा से बने होते हैं, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों। अगला प्रश्न रहा आपका 15 नंबर की समान उद्भव संरचना तथा कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को डॉट डॉट कहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा ऊतक कहते हैं दोस्तों। ठीक, चलिए 16 नंबर का रहा है पौधों में लचीलेपन का गुण निम्न ऊतक के कारण होता है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा कोलेकाइमा के कारण होता है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। 17 नंबर का रहा है कि एरेंकाइमा किस प्रकार के पौधों में पाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा मरुस्थलीय पौधे। 18 नंबर का रहा है निम्न में कौन सदिश नहीं है, इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा चाल। 19 नंबर का रहा है विस्थापन की दर है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा वेग। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए 20 नंबर। 20 नंबर का रहा पदार्थ के कणों के बीच कार्य करता है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा आकर्षण बल। 21 नंबर प्रश्न कर रहा है वायु है, वायु क्या है, तो गैस है, इसका करेक्ट आंसर सी होगा गैस है दोस्तों, पूरा रटते चलना है। ठीक, चलिए 22 नंबर का रहा धातु का सिक्का है, धातु का सिक्का है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा ठोस। चलिए अगला प्रश्न 23 नंबर का रहा है दूध है, दूध है तो क्या है, दूध द्रव है दोस्तों, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न रहा 24 नंबर, स्पंज है, स्पंज क्या है, तो ठोस है।
ठोस, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों, 25 नंबर का है, गैस के कणों के बीच आकर्षण बल होता है, तो आकर्षण बल कम होता है, यानी कि 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 26 नंबर का है, 20 डिग्री सेल्सियस का मान केल्विन स्केल में होती है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा 293 के। याद रखिएगा दोस्तों 293 के। उसके बाद 27 नंबर प्रश्न कर रहा है कि 477 के यानी केल्विन का मान सेल्सियस स्केल में होता है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा 197 डिग्री सेल्सियस। 28 नंबर का रहा है किसी ठोस का सीधे वाष्प में परिवर्तन कहलाता है, तो ऊर्ध्वपातन कहलाता है, यानी कि डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों, 29 नंबर का रहा है वह प्रक्रिया जिसमें इत्र की गंध वायु में सर्वत्र फैलता है कहलाता है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा प्रसरण कहलाता है। अगला प्रश्न रहा आपका 30 नंबर, गर्म करने पर गैस का आयतन, गर्म करने पर गैस का आयतन अपरिवर्तित रहता है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो परिवर्तित रहता है। दोस्तों ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर अगर आपको डाउनलोड करना है इसका PDF दोस्तों जो हम बता रहे हैं, तो गूगल पे सर्च कीजिएगा SK knowledge class, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। 31 नंबर प्रश्न है कि वाष्पन की प्रक्रिया से उत्पन्न होती है, तो क्या उत्पन्न होती है? ठंडक, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न रहा 32 नंबर, गैस का द्रव में परिवर्तन कहलाता है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा संघनन। उसके बाद 33 नंबर प्रश्न रहा, निम्न में कौन पदार्थ है, निम्न में कौन पदार्थ है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा ठंडा पेय। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न रहा आपका 34 नंबर, सदिश का परिणाम कभी नहीं होता है, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ऋणात्मक नहीं होता है, यानी कि डी इसका करेक्ट आंसर होगा। 35 नंबर कह रहा है कि ओडोमीटर मापता है, ओडोमीटर मापता है तो क्या मापता है? दूरी मापता है, यानी कि दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। 36 नंबर प्रश्न कर रहा है कि वृत्तीय गति में तो क्या होता है? गति को दिशा लगातार बढ़ती है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए दोस्तों, 37 नंबर पूरा रट लेना है दोस्तों, 100% लड़ेगा, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है, ठीक। चलिए 37 नंबर का रहा है दोस्तों कि चाल समय ग्राफ के नीचे का क्षेत्रफल मात्रक में निरूपित किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा मीटर, यानी कि एम। चलिए 38 नंबर प्रश्न का रहा है अचर चाल से गतिशील वस्तु का दूरी समय ग्राफ होता है, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या होगा? ए होगा, सरल रेखा। उसके बाद देखिए 39 नंबर का रहा, यदि किसी वस्तु का विस्थापन शून्य है तो उस वस्तु द्वारा तय की गई दूरी है, तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, शून्य अथवा शून्य नहीं भी हो सकता है। अगला प्रश्न रहा आपका 40 नंबर, एक लड़का अपने घर से 4 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से दौड़ते हुए 1/4 घंटे में स्कूल पहुंचता है, उसके घर से स्कूल को दूरी है, तो उसका सी हो जाएगा 1 किलोमीटर। उसके बाद देखिए 41 नंबर प्रश्न कर रहा है, चाल किस प्रकार की राशि है? तो चाल अदिश राशि है दोस्तों, याद रखिएगा सभी स्टूडेंट, चाल अदिश राशि है, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। 42 नंबर का रहा है, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के अनुक्रमानुपाती होती है तो हम कह सकते हैं कि वस्तु एक समान चाल से चल रही है, यानी कि इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए 43 नंबर का रहा है, स्पीडोमीटर मापता है, क्या मापता है? तत्कालीन वेग मापता है, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 44 नंबर का रहा, यदि दो राशियों का परस्पर ग्राफ सरल रेखा हो तो दोनों राशियां सी हो जाएगा, अनुक्रमानुपाती होती है, इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। 45 नंबर का रहा, इनमें किसे आत्महत्या की थैली कहा जाता है? तो यह हो जाएगा लाइसोसोम, ठीक ना, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपका 46 नंबर का रहा है कि पौधे की अक्ष की लंबाई में वृद्धि किसके कारण होती है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, शीर्षस्थ विभाज्योतक, ठीक ना, सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 47 नंबर का रहा है, घास के तने की लंबाई में वृद्धि किसके कारण होती है? तो इसका करेक्ट आंसर भी डी हो जाएगा, शीर्षस्थ विभाज्योतक। उसके बाद 48 नंबर का रहा है दोस्तों, कर्क का कोम्बियम का उदाहरण है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, इंटरकैलरी विभाज्योक्त। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है, इसका भी आंसर हम निकाल दिए हैं दोस्तों, देख सकते हैं सभी का आंसर निकाल दिए हैं। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बहुत जल्द हम अपलोड कर देंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिएगा।